तो यहाँ पे जो अरब देश में खजूर होती है वो इस तरह से खजूर लगती है, आप देख सकते हैं। ये खजूर है और सारे के सारे खजूर के पेड़ है। फ़िलहाल ये खजूर अभी पकी हुई नहीं है, कच्ची खजूर को दोस्तों यहाँ पर इसी तरह से एक प्लास्टिक की पन्नी की मदद से इनको बांध के रखते हैं और बांधने के बाद में जब ये पक जाती है तो इसको खोला जाता है। Guys good morning, welcome back to my new. आज का व्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और जिस जगह पे मैं हूँ, एक पेड़, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, टोटल यहाँ पे बारह पेड़ है। गाइज मैं रात को थोड़ा लेट आ गया था, तकरीबन तीन बजे के आसपास यहाँ आ गया था, तो थोड़ा मुझे अभी उठा हूँ तक। ये गार्डन बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे आने के बाद में, तो ये बहुत ही अच्छा गार्डन है। फ़िलहाल वो मेरा गाड़ी खड़ा है वहाँ पे, तो सोचा क्यों ना मैं आपको एक नई जगह दिखा सकूँ और नई चीज़ें आपको दिखा सकूँ और kuwait में जब मजरा का काम होता है वो किस तरह से होता है, तो आपको थोड़ा बहुत उसके बारे में ज़रूर जानकारी दे सकता हूँ। ये खजूर का पेड़ है जो आप देख सकते हो, यहाँ पे खजूर लगी हुई है, यहाँ पे भी खजूर लगी हुई है। जगह बहुत, आप ये देख सकते हो, ये गाइस गार्डन बना हुआ है और ये सारी दो टाइप लगी हुई है। और यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस पेड़ और लगे हुए हैं जो कि ऊपर पन्नी का कवर है गर्मी की वजह से, और ये दस पेड़ और लगे हुए हैं। और यहाँ पे ये सारे के सारे पेड़ बड़े हो गए हैं, तो कि हालांकि खजूर भी लग गई है इन पेड़ों के अंदर। तो यहाँ पे काम करना खजूर का यहाँ काम करते हैं वो फ़िलहाल भाई लोग वहाँ, आज जुम्मा है तो वो सब लोग नहा रहे हैं, कर रहे हैं। लेकिन मुझे ये जगह बहुत अच्छी लगी। यहाँ आने के बाद में मुझे बहुत ही, जो ऊपर ये टंकी है, थोड़ा मैं कैमरा को और करता हूँ, ये जो ऊपर टंकी है ना गाइस, यहाँ से पानी दिया जाता है। धूप बहुत ज़्यादा है, धूप इस समय बहुत ज़्यादा है और साढ़े नौ दस बजे का टाइम है, लेकिन फिर भी धूप ज़्यादा है। तो जाते हैं थोड़ा खजूर का मज़े लेते हैं। तो यहाँ पे ये गाइस खजूर है, आप देख सकते हो, बांध के रखती है, पन्नी पहना के रखती है, ताकि कोई इसके ऊपर जो क्या बोलते हैं खजूर को काटने वाला कीड़ा वगैरह है वो भी आसानी से ना लग सके। इनको दुआ दी जाती है, बहुत कुछ एक बच्चे की तरह इनको भी पाला जाता है, तब जाके ये पेड़ बड़ा होता है। इतना आसान नहीं होता है कि ये पेड़ पानी बहुत कम चलाते हैं यहाँ पे, गर्मी की वजह से जितना पानी चलाते हैं उतना सूख जाता है। लेकिन यहाँ खजूर भी है, खजूर के पेड़ है। यहाँ पे मजरे का काम जो दोस्तों, यहाँ पे जो मजरों का काम करते हैं, ख़ास तौर से मजरा सऊदी अरब, kuwait और दुबई में जो मजरे का काम करते हैं, तो मजरे का काम ये है, मजरे में सब कुछ आता है, जैसे सब्ज़ी वगैरह का खेती है और हर कोई सब्ज़ी लगा सकते हैं, कुछ भी ये कर सकते हैं। तो ये सारे कुछ आते हैं और ये खजूरों का यहाँ पे सिर्फ खजूर का ही मजरा है। प्लस दूसरा यहाँ बोरिंग, यहाँ पे बोरिंग है, तो इसके इसी पानी के ज़रिए सारे खजूरों में सप्लाई दी जाती है। सिर्फ ये पानी खजूर के ही काम का है, बाकी पीने के लायक नहीं है, नहाने के लायक नहीं है। ये जो बना हुआ है पूरा गोल चक्कर आपको दिख रहा है, ये पानी का होद है। यहाँ से पानी स्टॉक होता है और उसके बाद में आगे इस मजरे में सप्लाई होता है। यहाँ आने के बाद में ये जगह बहुत अच्छी लगी, आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताएं। लेकिन जो भाई लोग काम करने आते हैं ना, वो यहाँ पे ही काम करते हैं। जो ख़ास तौर से मजरा होता है, मजरा में मजरा में वेजिटेबल से लेकर हर चीज़ वहाँ उगाई जाती है ज़मीन से, और यहाँ पे अपने इंडिया की तरह ही उगाई जाती है। लेकिन यहाँ तर ज़्यादा कर खजूर की खेती होती है, यहाँ पे खजूर की खेती करते हैं। और अब फ़िलहाल खजूर की सीज़न है, एक से दो महीने बाद अगर मेरा विजिट हुआ, मेरे को यहाँ आना हुआ तो ज़रूर बताऊंगा कि खजूर पकने के बाद में मैं बताऊंगा कि खजूर का कलर कैसे बदल जाता है। फ़िलहाल कलर खजूर का ग्रीन है, लेकिन एक से दो महीना बाद जब खजूर पक जाएगी तो आराम से कलर बदल जाएगा, बिल्कुल येलो हो जाएगा, पीला कलर में खजूर हो जाएगी। और पीले के बाद में बिल्कुल हो जाएगा ये अपना ब्राउन कलर, ब्राउन जैसा हो जाएगा, ब्लैक टाइप। गाइस धूप के अंदर ये फ़ायदा है कि जो कपड़े हैं ना बहुत जल्दी सूख जाते हैं। और ये फ़िलहाल हमने कपड़े धो के सुखोए थे, फ़िलहाल सूख गए क्योंकि हमारे पास कपड़े नहीं थे, हम वैसे ही आ गए थे, हमारा कोई नहीं था कि हम यहाँ पहुँचेंगे। लेकिन अचानक कहते हैं ना कि आप लोगों के लिए है ना हम कुछ भी कर सकते हैं, कपड़े क्या है धो दिए और सूख गए जाएगा। तो मुझे ये जगह बहुत अच्छी लगी, आप कमेंट करके बताएं आपको ये जगह कैसी लगी। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा, और पसंद आए तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइबर करते जाना, ताकि फिर मिलेंगे न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।